आप सब भी विवर का मेरे चलन्ग पर स्वागत है आज की इस वीडियो में देखें बिगोनिया के प्लांट है बिगोनिया प्लांट को किस तरह से लगाएं और इसके लिए किस तरह के स्वाइल आप रेडी करें कि आपके प्लांट हिल्दी भी रहे और बहुत सारे मात्रा मे इस प्लांट में फूल आएं देख सकते हैं बिगोनिया प्लांट में देखें छोटे-छोटे रेट कलर के फ्लावर आते हैं और छोटे-छोटे साइज के और गुच्छों में फ्लावर आते हैं देखें और इसके लिए देखें मैं एक पॉट ले रखी हूं मिट्टी वाल 40% रखी हूँ देखिये 50% के करीब मैं स्वयल लिया हूँ और 25% के करीब सैंड और 25% के करीब कोगोपीट और 2 चमबच के करीब मैं नीम खली ले रखी नहीं इन सभी सभी को आप मिक्स कर ले मैं मिक्स कर लेती हूँ प्रेंड्स आप जब भी आप बिगोनिया प्लांट को रखें तो कोशिस करें आप इसे फूल साल लाइट में ना रखें खासकर गर्मियों में यह थोड़ी से पाटियल सेड में ग्रो करने वाले प्लांट है चलिए मेरे स्वाइल अल्रेडी मिक्स हो चुके हैं चलिए मैं प्लांट में निकाल लेती हूं देखें इसके रूट से ज़्यादा छेड़ छड़ा आप ना करें इसी तरह से मैं इसमें रख दूंगी चलिए सबसे पहले मैं थोड़े से स्वाइल में स्पाट में डालूंगी स्वाइल करें तरह से स्वाइल कि अल्रेड ले वड़ा और दूंगी स्वाइल फिसों अवर्ण बात्रों ग्रें आप एंपत्रों को से थाइल अवर से लाइल यवर प्लांगी कि देखिए फ्रेंड्स मेरे प्लांट अल्रेडी लग चुके हैं देख सकते हैं चलिए मैं बाटरिंग भी कर दूँ फ्रेंड्स गर्मियों से इस प्लांट को बचाएं आप फूल सललाइट में ना रखें जहां पर आप मौर्निंग की धूप आती हैं वहां इस प्लांट को रख सकते हैं इसी तरह से बिगोनिया प्लांट के स्वाइल आप रेडी कर सकते हैं हैंक्यू